So listeners, today we have Mr. AK. Mittal with us, Head of Regional Center of NIVH Chennai. और इनके साथ बात कर रहे होंगे हमारे अपने George Abraham.
नमस्कार। मित्तल साहब, दृष्टिहीन लोगों के पुनर्वास के कार्य क्षेत्र में आपने लगभग साढ़े तीन दशक से आप काम कर रहे हैं। हम चाहेंगे कि आपके अनुभव पे बेस्ड ये जो साढ़े तीन दशक है 1970 से लेके आज तक जो चेंजेस आए हैं, जो प्रोग्रेस हुआ है इस क्षेत्र में, हम चाहेंगे कि आप उसके बारे में कुछ रोशनी हमारे दर्शकों के लिए करें।
आपका जो ये प्रश्न है प्रगति के संबंध में, इसको दो तरह से देखा जा सकता है। पहले तो प्रोग्राम्स और फैसिलिटीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें अगर प्रोग्राम्स और फैसिलिटीज़ की हम बात करें तो पिछले 35 वर्ष से जब से मैं इस कार्य क्षेत्र में हूँ, जो परिवर्तन आया है उसको हम एक तरह से बिल्कुल रेवोल्यूशनरी कह सकते हैं। हम याद करते हैं वो समय जब ब्लाइंड बच्चों को रेगुलर स्कूल्स में प्रवेश करना एक बहुत कल्पना की सी बात लगती थी और बहुत स्ट्रगल करना पड़ता था, पर आज वो बहुत सरल हो गया है। उसमें अभी भी दूसरी प्रकार की कठिनाइयाँ हैं, पर आज ये बहुत आसानी से संभव हो रहा है। तो फैसिलिटीज़ की बात है, फैसिलिटीज़ भी बहुत बढ़ी हैं। दूसरी ओर प्रश्न जो और भी महत्वपूर्ण है वो एटीट्यूड, सोशल एटीट्यूड, समाज का जो दृष्टिकोण है उसमें भी बहुत परिवर्तन आया है। हालांकि परिवर्तन धीमा है, परंतु आज आप देखिए, मीडिया की तरफ से देखिए, जो कवरेज है डिसेबिलिटीज़ इश्यूज़ का पहले के मुकाबले कहीं ज़्यादा है। जो पब्लिक का परसेप्शन disability के बारे में है उसमें भी धीरे-धीरे पॉजिटिव चेंज होने लग गया है।
मित्तल साहब, आप हमारे सुनने वाले को प्लीज़ बताइए ये NIVH या national institute for visually handicap के जो उद्देश्य क्या है और इनके मुख्य कार्यक्रम क्या है?
भारत सरकार की ओर से ये नेशनल इंस्टीट्यूट, जिसे हम संक्षेप में NIVH कहते हैं, देहरादून में स्थापित किया गया है। वैसे तो काफ़ी पहले से इस इंस्टीट्यूट की अलग-अलग इकाइयाँ कार्य कर रही थी, परंतु जुलाई 1979 में ये इंस्टीट्यूट बना और इसके बहुत व्यापक कार्यक्रम हैं शिक्षा के क्षेत्र में, पुनर्वास के क्षेत्र में, मटेरियल डेवलपमेंट के क्षेत्र में, पब्लिक एजुकेशन के बारे में, इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन के बारे में। इस इंस्टीट्यूट के देहरादून से बाहर भी केंद्र बन गए हैं। उदाहरण के लिए हमारा केंद्र है जो दक्षिण के लिए है, चेन्नई में कार्य करता है। फिर पूर्व में एक चैप्टर बनाया गया है कलकत्ता में, और हैदराबाद में भी हमारा एक छोटा सा चैप्टर कार्य करता है।
1970s में Sai Paranjpye जी ने बनाई थी फिल्म Sparsh, और सुनने में आया है कि जो Naseeruddin Shah साहब का जो रोल है वो आपके ऊपर मॉडल किया था, और ये भी हमें सुनने में आया है कि Naseeruddin Shah और शबाना आज़मी जी और कास्ट के और भी लोग आपके जो स्कूल, ब्लाइंड स्कूल जो दिल्ली में था, उस दौरान आपका कुछ इंटरेस्टिंग वाकया हुआ होगा, अनुभव हुआ होगा उनके साथ। हम चाहेंगे कि आ, कुछ ऐसे अनुभव आप हमारे सुनने वालों के साथ भी शेयर करें।
देखिए, वो जो कास्ट Sai Paranjpye ने ली थी, Sai Paranjpye जी ने ली थी Naseeruddin Shah साहब की और शबाना आज़मी जी की, बहुत सेंसिटिव वो स्टार्स थे। आपको ये बताते हुए बड़ा आज के आज भी बड़ा ये रोमांचक लगता है कि जब शबाना आज़मी पहले बार हमारे स्कूल में आई थी, उन्होंने छोटे छोटे हमारे ब्लाइंड बच्चों को, स्कूल के बच्चों को देखा था, तो एक क्षण के लिए वो इतना मूव्ड हो गई थी that she got tears in her eyes. और खैर धीरे धीरे तो इतनी सेंसिटिव वो कलाकार हैं। Naseeruddin Shah साहब का तो जहाँ तक सवाल है, ये तो सही है कि वो हर स्टेप पर मुझे ऑब्जर्व करते थे, परंतु कभी भी उन्होंने अपने ऑब्जर्वेशन को इंट्रूसिव नहीं होने दिया, कभी भी ये नहीं फील होने दिया मुझे कि वो मुझे जानबूझ के मेरा पीछा कर रहे हैं या परस्यू कर रहे हैं या मुझे मॉडल करने की कोशिश कर रहे हैं। इनफैक्ट काफ़ी समय तक तो मुझे पता भी नहीं था कि Naseeruddin साहब मुझे बैठ कर देखते रहते हैं। सडनली एक दिन जब मैं अपने ऑफिस में कार्य कर रहा था और कुछ कर रहा था, तो मेरे एक साथी ने कहा कि रुको रुको, Naseeruddin साहब आ रहे हैं। मैंने कहा Naseeruddin साहब यहाँ क्यों आएंगे? तब उन्होंने कहा Naseeruddin साहब तो यहाँ रोज़ रहते हैं और रोज़ रह के आपको ऑब्जर्व करते हैं, अपने आप को बैकग्राउंड में रख के। तो इतना इस तरह से इंसाइटफुल ये कास्ट थी और उनके साथ कार्य करके कुछ दिनों के लिए हम लोगों ने उनके साथ काम किया। हमारे स्कूल के बच्चों ने उस फिल्म में उन बच्चों को लिया गया। एक्चुअल ब्लाइंड आर्टिस्ट पहली बार किसी इंडियन स्क्रीन पर आए, तो वो अपने आप में बहुत रिवॉर्डिंग, बहुत रिवॉर्डिंग और कई बार बहुत इमोशन से भरा हुआ एक्सपीरियंस होता था हम सब के लिए।
उस समय का कोई मज़ेदार किस्सा आपको याद आ रहा है?
आ, वो बहुत शुरू की बात है जब Sai Paranjpye जी ये फिल्म शुरू कर रही थी। शायद हमारे श्रोताओं को पता होगा कि इस फिल्म से पहले Sai Paranjpye जी ने इसको एक टीवी के प्ले के बारे में के रूप में तैयार किया था। पहले पहले दिन जब वो आई थी तो वो मुझे याद है अभी भी जब रिकॉर्डिंग करना चाहती थी तो मैं कहीं पढ़ा रहा था कुछ किसी ग्रुप को, सडनली वो क्लास में आ गई और उन्होंने कहा कि हम दूरदर्शन से आए हैं, हम आपसे बात करना चाहते हैं। मैं इतना उस वक्त पढ़ाने में एनग्रोस था that I told madam आप मुझे क्लास में कैसे डिस्टर्ब कर रही हैं, आप वहाँ जाकर बैठिए, मैं अभी आता हूँ। बड़ा रिएक्ट करके मैंने उनसे कहा, but it is very sporting on the part of Sai Paranjpye also कि इतना सब मेरे कहने के बाद भी वो उन्होंने मेरी वेट की और वापस आकर फिर उन्होंने मेरा अपना पर्पस मुझे बताया और शायद मेरा इनिशियल जो ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हुआ इसको उन्होंने एक दो जगह अपने फिल्म में भी अलग अलग सिचुएशंस में प्रेजेंट भी किया।
मित्तल साहब, आपने दृष्टिहीन पुनर्वास के क्षेत्र में काफ़ी कुछ काम किया है, आप बहुत ही बिजी आदमी हैं, पर हम जानना चाहेंगे कि काम के अलावा आपके शौक क्या हैं, पढ़ाई हो या खेल में हो, आपके इंटरेस्ट, हॉबीज़ क्या हैं?
पर्सनल शौक कई हैं, रीडिंग, ख़ासतौर से ब्रेल रीडिंग, मेरी बहुत पुरानी हॉबी रही है। जब से मैं चौदह पंद्रह साल का था तब से रीडर्स डाइजेस्ट पढ़ता था और फिर दूसरी ब्रेल की मैगजीन्स पढ़ता था, ब्रेल की बहुत सी बुक्स पढ़ता था और उसके साथ साथ रेडियो सुनना मेरा बहुत पुराना शौक़ रहा है। आजकल तो इतना रेडियो का नहीं हो पाता था, बट शुरू में केवल हिंदुस्तान के स्टेशंस नहीं बल्कि बाहर के भी जितने स्टेशंस हम कवर कर पाते थे अपने रेडियो पर, उन सबको सुनना मेरा एक रेगुलर हैबिट हुआ करता था। तीसरा, खेल कूद में मुझे बहुत दिलचस्पी है। खुद तो खेलने का खैर मौका नहीं मिला हमारे टाइम में, George Abraham साहब तब तक आए नहीं थे तो हम क्रिकेट खेलने का उस ज़माने में सोच नहीं सकते थे, परंतु क्रिकेट और दूसरे स्पोर्ट्स को फॉलो करना रेडियो के थ्रू, डिस्क्रिप्शन से, कमेंट्री से, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा और एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस रहता था।
तो आप क्रिकेट के शौक फरमाते हैं। हम चाहेंगे कि आप हमारे सुनने वालों को बताएं कि आपके जो स्कूली दिन में जो क्रिकेट का खेल था 1960s में और आज में जो क्रिकेट है, उसमें दोनों में क्या फ़र्क आप महसूस करते हैं?
फ़र्क तो बहुत नोटिस हुआ है। अगर आप खेल की इंडिया की क्वालिटी को देखें तो आज के जो इंडिया का परफॉर्मेंस है वो हमारे जब हम स्कूल और कॉलेज में पढ़ते थे उसके मुकाबले इंडिया का परफॉर्मेंस आजकल बहुत बेहतर हो गया है। हमारे बहुत नए खिलाड़ी भी आ गए हैं। अफसोस ज़रा ये है कि अब टेलीविज़न पर ज़्यादा कवरेज होने लग गया है, ज़्यादा फोकस क्रिकेट के टेलीविज़न कवरेज पर हो गया है। कॉरस्पॉन्डिंगली रेडियो पर उस प्रकार का कवरेज नहीं हो पाता है, जो हमारे लिए थोड़ा डिसएडवांटेज होता है। बट ठीक है, समय बीतने के साथ साथ चेंजेस होना तो इनएविटेबल।
मित्तल साहब, आप हमारे कार्यक्रम में आए, बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।